हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के। आज हम ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड वगैरह पढ़ेंगे, स्टेबिलिटी और कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस भी देखेंगे, ठीक है। इसके अलावा हमारा एक टॉपिक बचेगा आइसोमेरिज्म, जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर लेंगे, तो हमारा कोऑर्डिनेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं, सभी लोगों का welcome है। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे डेफिनेशन से, ठीक है। तो चलो देखना जरा ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये, बड़ा छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ध्यान से देखना जरा, मैं डेफिनेशन लिख रहा हूं, आप मेरे साथ साथ लिखते जाना, नोट्स प्रॉपर बनाते जाओ, बढ़िया तरीके से पढ़ाई हो जाएगी आपकी यहां पर, ठीक है। तो डेफिनेशन की बात करेंगे तो डेफिनेशन क्या कहती है कि the compounds, the compounds, the compounds in which metal is, metal is directly bonded, metal is directly bonded with the carbon, directly bonded with the क्या, कार्बन। मतलब सीधा सा सिंपल सा मतलब है, नाम में ही लिखा है क्या, ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। मतलब ऑर्गेनो मींस ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक किसकी होती है, कार्बन की। मेटेलिक मींस मेटल, मेटल आप जानते ही हो, ठीक है। तो ऑर्गेनो मतलब कार्बन, कार्बन और मेटल के बीच का बॉन्ड होगा तो हम क्या बोलेंगे बेटा, ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड बोलेंगे, ठीक है। तो मेटल और कार्बन के बीच बॉन्ड मतलब ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। अब ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड क्या-क्या हो सकते हैं उसके बारे में देखो जरा, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं इसके टाइप्स लिखूं, अगर मैं इसके टाइप्स लिखूं किस किस टाइप के ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड हो सकते हैं, तो नंबर वन लिख रहा हूं मैं, ionic, ionic organometallic compound, organometallic compound, ठीक है। तो आयनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड बेटा क्या होता है, मेटल और कार्बन के बीच में आयनिक बॉन्ड होगा। क्या होगा, ionic bond, ionic bond is present, is present between, किस किस के बीच में, मेटल एंड कार्बन के बीच में। मतलब मेटल और कार्बन के बीच में आयनिक बॉन्ड प्रेजेंट हुआ तो आयनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड बोले हुए, सिंपल है, है ना। जैसे कुछ एग्जांपल आप जानते हो, सपोज मैंने लिखा आर एल आई, तो L I plus R minus ionic bond मतलब आयनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। और देखो R C triple bond C negative N A plus, ये क्या हो गए, आयनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। मेटल और कार्बन के बीच में आयनिक बॉन्ड तो आयनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, बड़ा सिंपल है, ठीक है। दूसरा टाइप देखो जरा, second, second is covalent, covalent organo, covalent organometallic, compounds, covalent organometallic compounds. इसमें क्या होगा? इसमें बेटा कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होगा। क्या होगा बेटा? कोवेलेंट बॉन्ड। तो covalent bond is present, present between किस किस के बीच में? मेटल एंड कार्बन। मतलब मेटल कार्बन के बीच में क्या होगा बेटा? कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होगा। कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट होगा? कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होगा। अब ये क्या-क्या हो सकते हैं वो देखो। पहला सिग्मा बॉन्डेड हो सकता है, दूसरा पाई बॉन्डेड हो सकता है, और तीसरा जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है क्या? सिग्मा एंड पाई बोथ। ठीक है, तो sigma and pi both bonded अगर आ गया, ठीक, तो ये तीन होते हैं। एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जैसे पहला है सिग्मा बॉन्डेड, तो आराम से इसको पॉज करो, नोट करो, नोट्स प्रॉपर बनाते जाओ, सारी चीजें सिखा दूँगा, ध्यान रखना। ठीक है, चलें आगे। चलो भाई, तो अगर मैं आगे बढ़ूं तो सिग्मा बॉन्डेड का स्टार्ट करता हूं। ठीक है, पहला फर्स्ट नंबर की हेडिंग डाल रहा हूं, क्या? सिग्मा बॉन्डेड। ठीक है, तीन थे, one two three, sigma pi and both. ठीक है, तो यहां वन लिख लो, वन लिखा है वहां पे, है ना। सिग्मा बॉन्डेड, बात बताओ आप, आप भी बता सकते हो डेफिनेशन क्या? मेटल और कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड होगा बेटा? सिग्मा बॉन्ड प्रेजेंट होगा। ठीक है, तो मैं क्या लिखूँगा? Sigma bond, sigma bond is present. बड़ा इजी टॉपिक है ये, है ना, बहुत बड़ा भी नहीं, छोटा सा ही है। Sigma bond is present between metal, क्या? Metal and carbon, metal and carbon. Metal और कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं लिख रहा हूँ टेट्रामिथाइल टिन। देखो जरा, टेट्रामिथाइल टिन में मेटल और कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड है? कौन सा बॉन्ड बोलोगे बेटा? सिग्मा बॉन्ड बोलोगे। क्या बोलोगे? Sigma bond. तो मेटल और कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड होगा? सिग्मा बॉन्ड होगा। तो क्या हो जाएगा? Sigma bonded. जैसे एक ये हो गया, दूसरा मैं लिख सकता हूँ आर एम जी एक्स, ऐसा लिख सकता हूँ, है ना। आर एम जी एक्स आप जानते ही हो, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बोलते हैं। यहाँ पार्शियल नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव, तो मेटल कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड है। ठीक, और क्या लिख सकता हूँ मैं? A L two M E six, A L two M E six में भी मेटल कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड होता है। स्ट्रक्चर दिखाना हो तो ऐसे दिखा सकते हो, A L A L M E M E, metal और कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड है? सिग्मा बॉन्ड है। कौन सा बॉन्ड है? सिग्मा बॉन्ड है। और मैं यहाँ पर इस तरीके से इस तरीके से दिखा सकता हूं क्या, ब्रिज में मिथाइल होते हैं यहां पर, है ना। अगर आपने मेरे केमिकल बॉन्डिंग के लेक्चर देख रखे तो मैंने वहां बताया था आपको ये, ठीक है। ब्रिज में क्या है यहां पर, एमी, ठीक, इस तरीके से, ठीक है। तो ये ये आप डैश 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 करके बनाते हो, वो three centre two electron, three centre four electron, जहां मैंने पढ़ाया था ना स्पेशल बॉन्डिंग, वही है ये। तो A L two M E six आपका ये हो गया, ठीक है। तो देखो जरा मेटल कार्बन के बीच में क्या है, सिग्मा बॉन्ड बन रखे हैं, ठीक। तो ये सिग्मा बॉन्डेड हो गया। दूसरा वाला देखो जरा सेकंड नंबर पे कौन सा, पाई बॉन्डेड। पाई बॉन्डेड वाले बेटा कौन से होंगे, याद करो। पाई बॉन्डेड वाले मैंने आपको आईयूपीएसी जब पढ़ाया था तो स्पेशल आईयूपीएसी नेम लिखाए थे, वहां बता दिया था। फिर से एक और बार डिस्कस कर लेते, रिवीजन भी हो जाएगा। जैसे इसमें पहला है फेरोसिन, क्या है, फेरोसिन, कैरोसिन नहीं फेरोसिन है। तो पहले नंबर पर है बेटा फेरोसिन, ध्यान से देखना। फेरोसिन मैंने क्या बताया था, F E C five H five whole twice, इस तरीके से। और अच्छे से लिखो तो ईटा फाइव भी लिखा था, हेप्टिसिटी के बारे में बताया था मैंने, eta five C five H five whole twice, इस तरीके से, ठीक। अगर मैं डिटेल में लिखूं तो क्या सी फाइव एच फाइव कैसा दिखता था, इस तरीके से दिखता था, साइक्लोपेंटाडाइएनाइल बोलते हैं इसको, है ना, ऐसा, ठीक है। इधर मैं एक बार फिर से रिवाइज करा देता हूं। अगर आपके रिंग में नेगेटिव लिखा है, इसका मतलब बेटा यही होता है क्या, कि नेगेटिव चार्ज और अल्टरनेट डबल बॉन्ड, इस तरीके से, मतलब नेगेटिव चार्ज घूमता है पूरी रिंग में, मतलब पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन का डोनेशन दिखाते हैं मेटल के साथ। इसी तरीके से एक रिंग और है, यहां नेगेटिव है और बीच में क्या है, एफ ई है। तो अब आप कैसे दिखाओगे, इसने अपने lone pair electron pair coordinate कर दिए इसको ऐसा, तो ये होता है फेरोसिन बोलते हैं इसको, है ना। इसका मैंने आपको आईयूपीएसी नेम बता रखा है पहले ही पीछे, है ना, तो आप वहां से आईयूपीएसी नेम देख लेना। इस तरीके से इसकी बॉन्डिंग होती है, ठीक। ईटा क्या होता है, हेप्टिसिटी, ये भी बता रखा है। हेप्टिसिटी मतलब number of carbon in ring, ठीक। तो ये हो गया आपका पाई बॉन्डेड। पाई बॉन्डेड में और भी हैं, तो एक काम करते हैं अपन, यहां पर पाई बॉन्डेड और भी लिख देता हूं मैं, क्या क्या है और देखो जरा, इसको हटा देते हैं अपन। तो पहला एग्जाम्पल फेरोसिन हो गया। सेकंड एग्जाम्पल देखो, डाई बेंजीन क्रोमियम, डाई बेंजीन कौन सा, क्रोमियम। देखना बेटा, डाई बेंजीन क्रोमियम क्या होता है, क्या होता है, C six H six eta six, ठीक है। थोड़ा और अच्छे से लिखो, अच्छे से लिखेंगे, अच्छे से, कैसे, C R eta six C six H six, कितना, होल ट्वाइस, ऐसा। अब ये सी सिक्स एच सिक्स क्या होता है, बेंजीन होती है, ठीक है। तो बेंजीन की रिंग मैं बना रहा हूं एक ऐसी, ठीक है, और एक रिंग बना रहा हूँ ऐसी, ठीक। सीआर कहां आएगा? बीच में। अब देखो जरा, ये अपने पाई इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं इसको, और ये अपने पाई इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं इसको, इस तरीके से। तो पाई इलेक्ट्रॉन का डोनेशन हो रहा है यहां पर, इसलिए पाई बॉन्डेड बोल रहे हो आप इसको, है ना, ध्यान रखना। तो इस तरीके से दिखता है आपका dibenzene chromium. Eta hapticity, number of carbon in ring, और बाकी आईयूपीएसी में मैंने इसका आईयूपीएसी नेम आपको बता रखा है। एक और देखो जरा, एक और देख लो, तीन नंबर वाला, क्या? जीज सॉल्ट, क्या? जीज सॉल्ट, ठीक है। जीज सॉल्ट क्या होता है, ध्यान से सुनना, के के P T C L three और eta two C two H four, ऐसे लिखते थे अपन, है ना, इस तरीके से दिखता था आपको। स्ट्रक्चर कैसा बनेगा ध्यान से देखना, प्लेटिनम सेंटर पर तीन क्लोरीन, एक यहां से, दूसरा यहां से, तीसरा यहां से, और सी टू एच फोर जो होता है वो पाई इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है इसको ऐसे, ठीक। कितने बॉन्ड, कितने कार्बन है इस पाई बॉन्ड में? दो, तो इसलिए हैप्टिसिटी टू होगी। रिंग वाले में तो number of carbon in ring, और अगर आपको लीनियर दिया है तो नंबर ऑफ कार्बन जिसके बीच में पाई बॉन्ड बन रहा है वो लेता है, है ना। और मैं क्या लिखूंगा यहां पर, इसको ऐसे ब्रैकेट के प्लस और ये ब्रैकेट माइनस, ऐसा होता है ये। तो ये पाई बॉन्डेड Organometallic कंपाउंड है, इसका भी अपन ने आईयूपीएसी नेम लिख रखा है, ठीक है। तो ये हो गए आपके पाई बॉन्डेड। अब चलते हैं सिग्मा एंड पाई बोथ, ठीक। तो दो हो गए, तीसरा देखना जरा, थर्ड नंबर पे कौन सा आएगा, बहुत ध्यान से देखेंगे। तीसरे नंबर पर आएगा sigma and pi both bonded. अगर सिग्मा और पाई दोनों होंगे तो ऐसा कहां पर होता है, देखना, sigma and pi both bonded बेटा कहां होता है ऐसा? मेटल कार्बोनाइल्स में होता है। किसमें होता है? मेटल कार्बोनाइल्स। तो ये कहानी कहां चलेगी? मेटल कार्बोनाइल्स। किसमें? मेटल कार्बोनाइल्स में ये कहानी चलेगी। जैसे मैं कुछ एग्जांपल लिख रहा हूं, ध्यान से देखना। देखो NiCO4, ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन भी आपको पता है sp3, इसमें सिग्मा पाई दोनों होते हैं। अभी मैं बॉन्डिंग से समझाऊंगा, अभी मैं कुछ कंपाउंड लिख रहा हूं, जैसे NiCO4, MnCO5, ये होता है बेटा DsP3, ठीक है, FeCO5, ये होता है बेटा DsP3, trigonal bipyramidal, ये भी ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, ये होता है बेटा टेट्राहीड्रल। हाइब्रिडाइजेशन आप निकाल सकते हो, वीबीटी मैंने आपको पढ़ा रखी है, मैं डायरेक्ट लिख देता हूं, है ना। CrCO6 octahedral D2sp3, क्या ऑक्टाहीड्रल। तो इस टाइप के मेटल कार्बोनाइल जो होते हैं वो आपके क्या होते हैं, टेट्राहेड्रल, टीबीपी, टीबीपी, ऑक्टाहेड्रल, ये सब इसकी ज्योमेट्री, और ये sigma and pi both bonded, ठीक। और देखो जरा, जैसे ये एक हो गया, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा देखो एमएन का डाई एमएन वाला भी कंपाउंड एग्जिस्ट करता है जिसमें दो सेंट्रल एटम MN two CO ten, मतलब इसका क्या करना है आपको, डबल लिखना है इस तरीके से। और देखो जरा कोबाल्ट का सीओ टू सीओ एट ये एग्जिस्ट करता है, ठीक। अब ये डाई कार्बोनाइल में क्या होता है, दो ट्राइगोनल बाइपिरामिड यूनिट जुड़ी होंगी, इसमें दो टेट्राहेड्रल यूनिट जुड़ी होंगी या ब्रिज वाला भी होगा। देखो इसका कैसा बना रहा हूं मैं, देखो एम एन, ठीक है, और यहां मैंने एक बना रखा है एम एन, ठीक है। ट्राइगोनल बाइपिरामिडल यूनिट जोड़ रहा हूं मैं यहां पर इस तरीके से, ध्यान से देखना जरा, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल जोड़ना है, एक दो तीन, ठीक है, यहां ऐसा ऐसा, ये ऐसा ऐसा, टीबीपी दो यूनिट। तो सीओ कितने लगाने, दस, ठीक है, सीओ कितने लगाने, दस, मतलब हर एक टीबीपी यूनिट पर सीओ लगा दो ऐसा, इस तरीके से, ठीक है। ये वाला कैसा एग्जिस्ट करता है, सीओ, ठीक, सी डबल बॉन्डो, यहां पर ब्रिज बनता है, एनसीईआरटी में दिया हुआ ब्रिज वाला, ठीक है, बाकी बिना ब्रिज वाला भी होता है इसका, लेकिन आप ब्रिज वाला ध्यान रखना क्योंकि एनसीईआरटी में दिया है। एक दो तीन चार, ठीक है, आठ है ना, तो तीन और लेने पड़ेंगे, एक दो तीन और एक दो तीन। सीओ सीओ सीओ, कार्बन से डोनेट होता है ना, सीओ सीओ और सीओ, इस तरीके से। तो कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो CO two CO eight. C R CO six का अगर बनाना है तो ऑक्टाहेड्रल आप ये तो बना लोगे ना, ऑक्टाहेड्रल टेट्राहेड्रल टीबीपी ये तो सब आता है आपको, डाई वाले मैंने आपको बना के दिखा दिए, समझ गए। अब ये जो कंपाउंड हैं, ध्यान से सुनना, ये जो कंपाउंड हैं इनमें बॉन्डिंग कैसे होगी? सर आपने तो लिख दिया क्या, सिग्मा एंड पाई बहुत बॉन्डेड ये होते हैं, लेकिन होती कैसे, सिग्मा पाई बनता कैसे है, तो उसके लिए तुम्हें बॉन्डिंग पे चलना पड़ेगा, ठीक है। तो बॉन्डिंग से चलने से पहले आप पहले मुझे इन सबका आईयूपीएसी नेम एक एक बार बोल देना जरा, क्या है, ऐसे बोल दो। टेट्रा कार्बोनाइल निकल जीरो, क्यों, सीओ न्यूट्रल होता है तो इन सभी में मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो होगा, ठीक है, सीओ क्या है, न्यूट्रल है, तो tetra carbonyl nickel zero, penta carbonyl manganese zero, penta carbonyl iron zero, hexa carbonyl chromium zero, ये क्या आएगा, deca carbonyl di manganese zero, octa carbonyl di cobalt zero, इस तरीके से इसके आईयूपीएसी नेम आप लिख सकते हो, ठीक है। अब हम चलते हैं बेटा बॉन्डिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज नहीं छोड़नी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, है ना। बॉन्डिंग इन मेटल कार्बोनाइल, ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से। मेटल कार्बोनाइल में बॉन्डिंग समझा रहा हूं मैं आपको, बहुत ध्यान से समझेंगे कैसे। जैसे मान लो मेरे पास एक मेटल है, मेरे पास एक मेटल है एम, ठीक है, मेरे पास एक मेटल है एम और मेरे पास है एक सीओ ग्रुप, ठीक, ये हो गया मेरे पास सीओ ग्रुप। मेटल और कार्बोनाइल के बारे में बता रहा हूं, ठीक है। तो ये मेटल है, ये सीओ है। अब मुझे बताना जरा, कार्बन के पास होता है बेटा लोन पेयर, ठीक। तो मैं यहां पर एक बॉक्स बना रहा हूं जिसके पास क्या है, लोन पेयर। कार्बन के पास लोन पेयर होता है ना, तो ये है बेटा लोन पेयर, ठीक। मेटल के पास होता है वैकेंट डी, तो वैकेंट डी मैं कैसे दिखा रहा हूं, इस तरीके से दिखा रहा हूं, ठीक है। ड-, क्या कैसा लोब होता है, डबल डंबल होता है ना, <coughs> डबल डंबल होता है ना, लेकिन मैं एक लोब दिखा रहा हूं बस ऐसा, आधा वो भी है ना। और मेटल के पास क्या होते हैं, filled orbital, filled D orbital है ना, जिसको मैं ऐसे दिखा रहा हूं इस तरीके से। सीओ के पास, कार्बन के पास लोन पेयर तो है, साथ ही साथ इसमें, साथ ही साथ इसमें vacant anti bonding pi star भी है, ठीक है, एंटी बॉन्डिंग पाई स्टार भी है, इस तरीके से दिख रहा है, बढ़िया, ठीक। अब देखना जरा ध्यान से, सिग्मा बॉन्ड कैसे बनता है, सिग्मा बॉन्ड कैसे बनता है, सिग्मा बॉन्ड बनता है बेटा ऐसे, हम्म, देखना ध्यान से, ये ले लेते हैं। देखो कार्बोनाइल कार्बन अपना लोन पेयर डोनेट करता है किसको, vacant d orbital of metal को। ध्यान से सुनना, सीओ का दिख रहा है डायग्राम, अच्छा, सीओ का जो कार्बन है उसके पास जो लोन पेयर है वो डोनेट करता है किसको, मेटल के डी ऑर्बिटल को, वैकेंट ऑर्बिटल को, ठीक। अब सुनना जरा, यहां पर ये फील्ड डी ऑर्बिटल है, क्या है ये, फील्ड डी ऑर्बिटल है। ये फील्ड डी ऑर्बिटल डोनेट करते हैं इलेक्ट्रॉन किसको, सीओ के एंटी बॉन्डिंग पाई स्टार को। ये जो मैंने खाली बनाए ना, ये कौन से वाले हैं बेटा, ये है पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग खाली हैं। याद करो जरा, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, सीओ के पास पाई स्टार खाली होते हैं, ठीक है। तो कैसा दिखता है ये, इसको मैं इस तरीके से दिखा सकता हूं कि इसने साइड वाइज ओवरलैपिंग कर ली, किसके साथ, सीओ के एंटी बॉन्डिंग पाई स्टार जो खाली थे उसके साथ। बात समझ में आई आपको क्या चल रहा है ये? कार्बोनाइल कार्बन अपना लोन पेयर मेटल के वैकेंट डी ऑर्बिटल को देता है और मेटल के जो फील्ड डी ऑर्बिटल हैं वो एंटी बॉन्डिंग पाई स्टार से ओवरलैपिंग कर लेते हैं। समझते जाओ, देखो सारी चीजें आपको यहां पर समझाई जाएंगी ध्यान से, बिल्कुल आप इतना तो समझिएगा कोऑर्डिनेशन में एक एक चीज एक्सप्लेन की जाएगी, बस आप ध्यान से देखते जाना, इधर उधर भटकना नहीं है, ठीक है। क्योंकि भटकने के लिए आपके पास यूट्यूब में जमाने भर के वीडियोस आते हैं जिसमें आप भटक जाते हो, ये स्ट्रेटजी वो स्ट्रेटजी, ये मोटिवेशन वो मोटिवेशन। भाई कोई मोटिवेशन नहीं, सिर्फ पढ़ाई, पढ़ाई ही आपका मोटिवेशन होना चाहिए, इसलिए मैं सिर्फ पढ़ाने पर ध्यान देता हूँ, ठीक है। बकवास नहीं करते अपन की जबरदस्ती में twenty days strategy, fifteen days strategy, ऐसा कुछ नहीं होता है ना। जब जरूरत पड़ेगी स्ट्रेटजी की तब मैं बता दूंगा कि हाँ भाई अब आपको ये करना चाहिए, है ना। तब तक काम क्या है आपका, पढ़ते जाओ।
ये फील्ड डी ऑर्बिटल, ठीक है, इसके वैकेंट ऑर्बिटल के साथ ओवरलैपिंग करेंगे। क्या करेंगे बेटा? ओवरलैपिंग करेंगे। तो हो क्या रहा है, ये ओवरलैपिंग इसके साथ कर रहे हैं, ठीक, और ये डोनेट इसको कर रहा है। मतलब एक तरीके से पता क्या हो रहा है, जब ये डोनेट करेगा तो ये हेड ऑन ओवरलैपिंग हो रही है, ठीक है, ये हेड ऑन ओवरलैपिंग हो रही तो सिग्मा बनेगा, और ये साइड वाइज ओवरलैपिंग हो रही किसकी, मेटल के डी ऑर्बिटल की, इसके एंटी बॉन्डिंग के साथ। तो यहां पर मुझे दो पॉइंट लिखने की जरूरत है। क्या? पहले तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर खिसकाऊंगा, हल्का सा, दो पॉइंट यहां लिखूंगा। देखो पहला पॉइंट क्या है, metal and carbon, metal and carbon sigma bond is formed by, ध्यान से सुनना, metal carbon sigma bond is formed by donation of, donation of carbonyl, CO को कार्बोनाइल बोलते हैं ना, donation of carbonyl carbon, carbonyl carbon into vacant orbital, into vacant orbital of metal M. देखो मेटल कार्बन सिग्मा बॉन्ड कैसे बन रहा है, कार्बोनाइल कार्बन अपना लोन पेयर डोनेट कर रहा है किसको, मेटल के वैकेंट ऑर्बिटल को, ठीक, तो इससे सिग्मा बन रहा है। सेकंड, पाई कैसे बन रहा है, metal and carbon pi bond is formed by, is formed by side wise overlapping of, side wise overlapping, ध्यान से सुनिएगा, side wise overlapping of metal and carbon, ये बात हो रही है यहां पे, या कार्बोनाइल कार्बन लिखो, मेटल एंड कार्बोनाइल कार्बन, ध्यान से सुनना जरा, मेटल कार्बन सिग्मा बॉन्ड बेटा कैसे बन रहा है, कार्बोनाइल कार्बन अपना लोन पेयर दे रहा है मेटल के ऑर्बिटल को, हेड ऑन ओवरलैपिंग। और मेटल कार्बन पाई बॉन्ड कैसे बन रहा है, इसकी और इसकी साइड वाइज ओवरलैपिंग हो रही है, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट आपको बिल्कुल ध्यान रखने हैं। अब इन दोनों पॉइंट को ही हम एक इंपॉर्टेंट पॉइंट में कन्वर्ट कर देते। क्या, इस टाइप का जो इफेक्ट होता है ना, इसको बोलते हैं सिनर्जिक इफेक्ट, ठीक है। इस टाइप की बॉन्डिंग को क्या बोलते हैं, सिनर्जिक बॉन्डिंग, ठीक है। और, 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 और ये जो लीगेंड होते हैं इनको बोलते हैं पाई एसिड लीगेंड। मैं अगले पॉइंट, अगले उसमें स्लाइड में ऐड कर देता हूं, है ना, अगले उसमें ऐड कर देता हूं, यहां लिख देता हूं। पॉइंट नंबर दो हो गई। अब देखो पॉइंट नंबर तीन, पॉइंट नंबर तीन क्या कहता है? पॉइंट नंबर तीन ये कहता है कि this effect, this effect is called synergic effect. कौन सा? Synergic effect and bonding, and bonding is known as synergic bonding, synergic bonding. तो इस इफेक्ट को सिनर्जिक इफेक्ट बोलते हैं और बॉन्डिंग को क्या बोलते हैं बेटा? सिनर्जिक बॉन्डिंग। ठीक है, अब ध्यान से देखना, point number four, ligands, ligands are known as, ligands are known as pi acid ligand. क्या बोलते हैं इनको? पाई एसिड लिगेंड। ठीक है, तो यहाँ तो मैंने सीओ लिया, सीओ के अलावा और क्या-क्या हो सकते हैं? सीएन माइनस हो सकता है, पीआर थ्री हो सकता है, इस टाइप के, है ना। पाई एसिड लिगेंड के और एग्जांपल देखो, सीओ तो जानते ही हो, सीएन माइनस, पीआर थ्री, इस टाइप के। ठीक है, ये लिगेंड होते हैं जिनके पास वैकेंट एंटी बॉन्डिंग होता है। ठीक, आर मतलब अल्काइल है, पी मतलब फॉस्फोरस है। तो ये कहानी है ओवरऑल। ठीक है, एक बार फिर से समझेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। मेटल के पास फील्ड डी ऑर्बिटल है, मेटल के पास वैकेंट ऑर्बिटल है। ठीक, कार्बन के पास, सीओ के पास वैकेंट ऑर्बिटल भी है और फील्ड ऑर्बिटल भी है। वैकेंट कौन सा है? Pi star anti bonding vacant है। ठीक, ये अपना लोन पेयर जब इसके वैकेंट ऑर्बिटल को देता है तो सिग्मा बनता है, और ये जब बैक डोनेशन करता है, क्या इसको बैक डोनेशन बोल सकते हो, बैक डोनेशन करता है किसको? सीओ के एंटी बॉन्डिंग पाई स्टार को, तो पाई बॉन्ड बनता है। साइड वाइज ओवरलैपिंग हो रही है, ये साइड वाइज होती है और ये हेड ऑन होती है। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा है, समझ गया कहानी। तो सिग्मा बॉन्ड ऐसे बनना है, पाई ऐसे बनना, बैक डोनेशन से। इफेक्ट को क्या बोलते हैं? Synergic effect, bonding, synergic bonding, pi acid ligand बोलते हैं इनको, है ना। इसके अलावा एक दो और याद रखना ये। ठीक है, अब जरा आ जाओ, इससे होता क्या है। सिनर्जिक बॉन्डिंग पढ़ तो ली, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा वो तो करना सीख लो। बॉन्डिंग इन मेटल कार्बोनाइज का ही टॉपिक ये आगे बढ़ा रहा हूँ मैं, उसी का ही। ड्यू टू सिनर्जिक बॉन्डिंग क्या होता है, ध्यान से सुनना। ड्यू टू सिनर्जिक, आप सुनो जरा ध्यान से सुनो क्या हो रहा है यहाँ पर, यहाँ बताओ क्या हो रहा है। सिनर्जिक बॉन्डिंग की वजह से क्या हो रहा है, आपको देखने में ऐसा लग रहा था कि मेटल कार्बन सिर्फ एक बॉन्ड बना रहा है। क्यों? आप जब मेटल कार्बोनाइल बनाओगे तो इसी तरीके से दिखाओगे ना, देखने से तो सिग्मा बॉन्ड लग रहा है, लेकिन यहाँ पार्शियल डबल बॉन्ड भी बोल सकते हो आप, है ना। मतलब यहाँ पर देखने से सिग्मा लगता है लेकिन सिग्मा से बड़ा बॉन्ड होता है, मतलब दो बॉन्ड की तरह मान सकते हो, पार्शियल डबल बॉन्ड मान लो, चलो ऐसा कर लो, है ना। अब ध्यान से सुनना, सिनर्जिक बॉन्डिंग से क्या होता है? मेटल एंड कार्बन, ध्यान से सुनना, metal and carbon bond energy बढ़ती है। मेटल कार्बन का बॉन्ड स्ट्रांग होता है भाई, सिनर्जिक बॉन्डिंग में वो साइड वाइज ओवरलैपिंग भी तो साथ में हो रही है। स्ट्रांग बॉन्ड होगा किसका? मेटल एंड कार्बन का। अगर बॉन्ड एनर्जी बढ़ेगी तो बॉन्ड ऑर्डर भी बढ़ेगा क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और बॉन्ड लेंथ क्या होगी? कम होगी। किसके बीच की? मेटल एंड कार्बन के बीच की। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, मेटल एंड कार्बन के बीच में जो काम होगा उसका उल्टा काम हो जाएगा किसके बीच में? कार्बन एंड ऑक्सीजन के बीच में। मतलब अगर मेटल कार्बन बॉन्ड एनर्जी बढ़ी तो बॉन्ड एनर्जी कार्बन ऑक्सीजन की कम हो जाएगी, अगर ये कम तो बॉन्ड ऑर्डर कम, बॉन्ड ऑर्डर कम तो बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी। अब सुनना जरा ध्यान से, हो क्या रहा था। आपको बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला याद है क्या होता है? NB minus N A by two. ठीक है, ध्यान से देखना, जब मेटल बैक डोनेशन करेगा किसको? इसके एंटी बॉन्डिंग में, तो एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे, तो अगर ये बढ़ेगा तो बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा ना, किसके बीच का? सीओ के बीच का। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखना, अगर एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन बढ़े तो बॉन्ड ऑर्डर कम, किसके बीच का? सीओ के बीच का, तो सीओ के बीच का बॉन्ड ऑर्डर कम हो जाता है, बॉन्ड एनर्जी कम हो जाती है, बॉन्ड लेंथ बढ़ जाती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। मान लो आपको अलग अलग मेटल कार्बोनाइल दिए हैं, तो उसमें तुम्हें एक फंडा लगाना पड़ता है चार्ज डेंसिटी, जिससे तुम कंपेयर करा पाते हो कौन सी बॉन्डिंग स्ट्रांग हो रही है, कौन सी वीक हो रही है। ठीक है, तो कैसे कंपेयर कराएँगे, बहुत ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से। चार्ज डेंसिटी ऑन मेटल अगर ज्यादा, ध्यान सुनना, अगर मेटल पर चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी मतलब उतनी ही स्ट्रांग बॉन्डिंग होगी, है ना, किसकी? मेटल कार्बन की। तो metal and carbon bond energy बढ़ेगी कब? जब चार्ज डेंसिटी ऑन मेटल ज्यादा होगी। चार्ज डेंसिटी का फंडा मैंने बताया था क्या होता है, एक छोटा पिज्जा ले लो, एक बड़ा पिज्जा ले लो, एक ऑर्गेनो का पाउच डालो किस पर? छोटे वाले पर, एक बड़े वाले पर, छोटे वाले पर ज्यादा दिखेगा, उसकी चार्ज डेंसिटी ज्यादा है ना। तो चार्ज डेंसिटी ऑन मेटल अगर ज्यादा है तो metal and carbon bond energy ज्यादा होगी, और metal and carbon bond energy ज्यादा तो बॉन्ड ऑर्डर भी ज्यादा, और बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा तो बॉन्ड लेंथ क्या होगी बेटा? कम होगी। ठीक, इसका उल्टा काम क्या करना है? Carbon and oxygen, carbon and oxygen bond energy क्या होगी? कम, बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा? कम, बॉन्ड लेंथ क्या होगी? ज्यादा। जो ये काम है इसका उल्टा आपको नीचे लिखना है, ज्यादा तो ये कम, ये ज्यादा, ये कम, ये कम, ये ज्यादा, ज्यादा कम, ज्यादा कम, कम ज्यादा। <laughs> ठीक है, इस तरीके से। तो ये आप पॉइंट ध्यान रखोगे तो आप इसके क्वेश्चन बना ले जाओगे, कभी गलत नहीं होगा। ठीक, बना लेते हैं, आपके सामने लिखा, देखो पढ़ो जरा सवाल क्या कह रहे हैं। इसमें कहना है इफ सीओ बॉन्ड लेंथ, ठीक है, CO bond length in CO is 1.128 angstrom, ठीक, then What is the value of CO bond length in FeCO5? ध्यान से सुनना, पहले सवाल पढ़ा करो आप, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो। पूछा क्या है आपसे? पूछा है सीओ बॉन्ड लेंथ। क्या पूछा है बेटा? सीओ बॉन्ड लेंथ, ठीक है, सीओ बॉन्ड लेंथ पूछा है, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, जब सीओ फ्री पड़ा हुआ था, कॉम्प्लेक्स में नहीं था, सीओ फ्री पड़ा हुआ है, ठीक, कॉम्प्लेक्स में आने से क्या होगा? कॉम्प्लेक्स में आने से metal and carbon bond energy बढ़ेगी। कॉम्प्लेक्स में आ गया ना, बॉन्ड एनर्जी बढ़ने से बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ने से बॉन्ड लेंथ कम होगी। किसकी? मेटल एंड कार्बन की। तो इसका उल्टा लिखना है क्या? कार्बन एंड ऑक्सीजन में क्या होगा? बॉन्ड एनर्जी कम होगी, बॉन्ड ऑर्डर कम होगा, बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, ठीक। अब ध्यान से सुनो, जैसे ही मेटल कार्बोनाइल बना ये काम हो गया। अब देखो 1.128 सीओ की बॉन्ड लेंथ थी। अब, अब सिनर्जिक बॉन्डिंग से क्या हुआ बेटा? सिनर्जिक बॉन्डिंग से तुम्हारा सी एंड ओ का बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगा, मींस 1.128 से बड़ी वैल्यू आएगी, 1.128 से बड़ी वैल्यू आएगी। बड़ी वैल्यू कौन सी है बताओ जरा? बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी ना, तो 1.128 से बड़ी वैल्यू कौन सी है? 1.15 इससे छोटी है, काट देंगे, ठीक है, नहीं छोटी नहीं बड़ी है, ये नहीं, ये बड़ी है। 1.1, अच्छा ये तो बराबर है, ये काट दें, बराबर वाली पहले हटा दो, ये काट दो। 1.72 ये बड़ी है और 1.15 बड़ी है, 1.11, 1.12 ये छोटी है। अब आंसर तुम्हारा या तो ए है या सी है। अब ध्यान से सुनना, जब कभी भी सिनर्जिक बॉन्डिंग होती है तो डिफरेंस थोड़ा सा ही होता है, ऐसा नहीं कि डिफरेंस लार्ज हो जाएगा। तो 1.128 है ना, तो 1.12 से 1.15 बस थोड़ी सी बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, बहुत ज्यादा लार्ज डिफरेंस नहीं आता है। जैसे 1.12 से 1.7 पहुँच गई, इतना डिफरेंस नहीं आता, सिर्फ माइन्यूट डिफरेंस आता है इस वाली बॉन्डिंग से, लेकिन आता जरूर है, ठीक। इसका मतलब ये आंसर इसका नहीं होगा, सही आंसर मैं टिक कर रहा हूँ, सही आंसर है इसका आगरा। 1.15, 1.12 से थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है, तो थोड़ी सी बड़ी वैल्यू आएगी, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, ठीक है, तो ए आंसर आएगा इसका। अगला सवाल करो, ट्राई करो जरा। कंपेयर सीओ बॉन्ड स्ट्रेंथ। अब यहाँ क्या क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना बेटा, इसी में मिस्टेक हो जाती लोगों से, क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ते, एग्जाम में गलत हो जाता है, है ना। सीओ बॉन्ड स्ट्रेंथ बताना है तुम्हें, क्या सीओ बॉन्ड स्ट्रेंथ बताओ जरा। कार्बन ऑक्सीजन की बॉन्ड स्ट्रेंथ बतानी है, चेक करेंगे। यहाँ एमएन पर प्लस चार्ज है, ठीक है, क्यों, ये तो न्यूट्रल होता है ना सीओ, तो यहाँ मैं बोलूँगा एमएन क्या है प्लस, ये तो न्यूट्रल है पूरा, तो सीआर क्या है जीरो, यहाँ वेनेडियम पर माइनस। हाँ मेटल की ऑक्सीडेशन नंबर नेगेटिव भी हो सकती है, ध्यान रखना। मेटल कार्बोनाइज क्या करते हैं, अल्कली मेटल के साथ ऐसे कार्बोनाइल कंपाउंड बनाते हैं जिनमें उनकी ऑक्सीडेशन नंबर नेगेटिव आती है, ठीक। तो ये प्लस, ये जीरो, ये माइनस। अब बताओ जरा, चार्ज डेंसिटी किस पर ज्यादा है? ये नेगेटिव चार्ज मतलब चार्ज डेंसिटी ज्यादा है, ठीक, ये पॉजिटिव है, चार्ज डेंसिटी कम है। अगर चार्ज डेंसिटी ज्यादा है तो मैं ऐसा बोलूँगा, यहाँ पर यहां पर मेटल एंड कार्बन, इसको मैं वन टू थ्री लिख देता हूं, ये वन, ये टू और ये थ्री, ठीक है। Metal and carbon bond energy किसमें ज्यादा होगी? बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर, बॉन्डिंग किसमें अच्छी होगी? जिसमें चार्ज डेंसिटी ज्यादा है। Metal and carbon bond energy तीन की ज्यादा होगी, फिर दो आएगी और फिर एक आएगी। ये बॉन्ड एनर्जी मेटल कार्बन की है। जो मेटल कार्बन का है उसका उल्टा कार्बन ऑक्सीजन का होता है। ध्यान से सुनना, जो मेटल कार्बन में काम हो रहा है ना उसका उल्टा करना बेटा, किसमें? कार्बन ऑक्सीजन में। तो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड एनर्जी इसका उल्टा कर दो, तीन की कम फिर दो फिर एक, ऐसा सिंपल, बहुत आसान है, बस तरीका सीख लो कैसे करना है। मेटल कार्बन में जो काम हो रहा है उसका उल्टा करना है तुम्हें किसमें? कार्बन ऑक्सीजन में। बस खत्म कहानी, इसके आगे एग्जाम में आपको नहीं आएगा, इतना ही आएगा। आगे बढ़े, चलो भाई 18 इलेक्ट्रॉन रूल समझ लेते हैं किसके लिए? मेटल कार्बोनाइल के लिए। क्यों? मेटल कार्बोनाइल की स्टेबिलिटी बताने के लिए एक रूल दिया गया, 18 इलेक्ट्रॉन रूल। इसको कैसे अप्लाई करना वो देखो। 18 इलेक्ट्रॉन रूल क्या कहता है? रूल ये कहता है कि number of electrons, number of electrons in ns orbital plus number of electrons in n minus one d orbitals, ठीक है, इन ऑर्बिटल्स में, ठीक है, ns orbital n minus one d orbitals plus number of electrons donated by ligand, donated by ligands, ये कैलकुलेट करना है। अगर रूल ये है कि ये कैलकुलेट करना है, अगर इसका सम, अगर इसका सम 18 आता है, then, then metal carbonyl is said to be stable, then metal carbonyl is said to be stable. तो मेटल कार्बोनाइल स्टेबल होता है, ऐसा बोलते हैं, 18 इलेक्ट्रॉन रूल होता है। जैसे मैं आपको अप्लाई करके बता रहा हूं, मान लो मेरे पास N आई सी ओ फाइव लिखा है, सॉरी फोर, N आई सी ओ फोर लिखा है, और मुझे बेटा इसमें निकालना है 18 इलेक्ट्रॉन रूल लगाना है। 18 इलेक्ट्रॉन रूल कैसे निकालेंगे? देखो रूल क्या कहता है, पहले इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, ठीक है, और मेटल कार्बोनाइल यूजुअली न्यूट्रल होते हैं, वैसे देख लेना नेगेटिवली चार्ज हो तो भी देख लेना एक बार, है ना। जैसे इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, x plus four into zero, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स है तुम्हारा, is equal to zero, X क्या आ गया जीरो। एन आई का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, ठीक है, एन आई का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 28, ए आर Four S two three D eight, यही लिखोगे। कोई चार्ज है क्या? नहीं है, मतलब यही छोड़ दो। अब देखना जरा, यहां पर तुम्हें क्या चाहिए, देखो एनएस के इलेक्ट्रॉन और एन माइनस वन डी, ये दोनों ही चाहिए। एनएस और एन माइनस वन डी में इन ऑर्बिटल्स, ऑर्बिटल्स मतलब पूरे के पूरे ऑर्बिटल्स, मतलब एक तरीके से सबसेल बोल दो, है ना, सारे ऑर्बिटल्स में लेना, मतलब सबसेल ले लो। तो आठ और दो कितना हो गया, दस, ठीक है। तो मैं एक्स मान लेता हूं, एक्स नहीं कुछ और मान लो, एक्स तो हमने इसको मान लिया ना, कुछ और मान लो, जैसे इसको ये पी मान लो, ठीक है। पी निकालना है मुझे, पी मुझे निकालना है, ध्यान से देखना, कितने इलेक्ट्रॉन है, दस, दो इसमें है एनएस में, आठ है इसमें, plus number of electron donated by ligand, carbonyl क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन देता है, कितने कार्बन लगे, चार, तो टू इंटू फोर कितना हो गया ये, दस प्लस आठ, एटीन। मतलब अगर एटीन इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं मींस हम बोलेंगे स्टेबल मेटल कार्बोनाइल। NiCO4 क्या है, स्टेबल मेटल कार्बोनाइल। समझ गए बात को? ये होता है एटीन इलेक्ट्रॉन रूल, बहुत सिंपल है, ऐसे अप्लाई करना है, समझ गए। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एनएस में देखो, एन माइनस वन डी में देखो, और जितने लिगेंड इलेक्ट्रॉन दे रहा वो ऐड कर दो, एटीन आना चाहिए, मतलब स्टेबल मेटल कार्बोनाइल के लिए होता है ये, ठीक है। अब एक काम करता हूं, एक और मैं आपसे पूछता हूं, आप मुझे बताना, पॉज करना, ट्राई करना और बताना। VCO6, ठीक है, VCO6 निकालो जरा, VCO6 इसका P निकाल के बताओ। P हमने क्या माना है, एटीन इलेक्ट्रॉन रूल, मतलब वो चेक करना है आपको, है ना। बताओ जरा P, पहले इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं। X plus six into zero is equal to zero, X क्या आएगा, जीरो। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा बेटा, ए आर, क्या आएगा, A R, four S two three D कितना आएगा बताना इसका। वेनेडियम कितना होता है, vanadium, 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 science teacher भी नहीं था, मतलब तीन होता है, है ना, ऐसा। अब देखो जरा, जब तुम पी निकालोगे तो ये दोनों ऐड करने हैं, ठीक। तो P is equal to क्या बोलोगे, दो हो गए एनएस में और एन माइनस वन डी में तीन, प्लस लिगेंड कितने लगे, छह, तो टू इंटू सिक्स बारह और तीन दो पांच, पांच प्लस बारह कितना होता है, सत्रह। मतलब ये मेटल कार्बोनाइल स्टेबल नहीं है, ठीक है। P is equal to seventeen, not stable. अब ध्यान से सुनना कहानी, अगर ये स्टेबल नहीं है तो ये स्टेबल होना चाहेगा, क्यों? ये चाहेगा कि इसके पास एक इलेक्ट्रॉन कहीं से आ जाए, मजा आ जाएगा, एटीन इलेक्ट्रॉन पे स्टेबल होता है। तो VCO6 क्या करता है, VCO6 किसी दूसरे कंपाउंड से जब रिएक्शन करेगा तो ये इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बना लेगा, VCO6 negative. इसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे थे, 17, अब इसमें कितने हो जाएंगे, 18। क्यों, एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, मतलब ये क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन ले रहा है, मतलब अपने आप को रिड्यूस कर रहा है, मतलब ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, ध्यान रखना। ये क्या कर रहा है, अपने आप को रिड्यूस कर रहा है, मींस VCO6 क्या बोलूंगा मैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट।
सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा, खुद क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है ना, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह ये काम करेगा। बात समझ में आई? तो ये चाहेगा कि इसको कहीं से एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए, भाई साहब 18 इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, मजा आ जाएगा। मतलब ये क्या है, लेस स्टेबल, और ये क्या है, मोर स्टेबल। तो ये चाहता है कि हम क्या हो जाएँ, स्टेबल हो जाएँ। तो स्टेबल कैसे होगा, इलेक्ट्रॉन लेके ही तो स्टेबल होगा। क्यों, 18 इलेक्ट्रॉन तभी तो होंगे इसके पास, समझ रहे हो? तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। तो इस तरीके से मान लो कोई कंपाउंड दिया गया आपको कार्बोनाइल और पूछा है कि बताओ ये किसकी तरह एक्ट करेगा, तो बेटा ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अगर किसी में 19 इलेक्ट्रॉन होते, मान लो कोई मेटल कार्बोनाइल ऐसा होता, कुछ भी मान लो मैंने यहाँ एम ओ एक्स ले लिया और इसमें होते आपके 19 इलेक्ट्रॉन, तो ये क्या चाहेगा, ये चाहेगा कि हम एक इलेक्ट्रॉन निकाल दें, और हम एक इलेक्ट्रॉन निकाल दें मतलब ऐसा दिखे, और इलेक्ट्रॉन निकालने पर इस पर कितने बचेंगे, 18 इलेक्ट्रॉन बचेंगे। मतलब ये क्या है, लेस स्टेबल है, ठीक है, और ये क्या है, मोर स्टेबल है। इलेक्ट्रॉन देकर स्टेबल हो रहा है, मतलब ये किसकी तरह काम करेगा, ये काम करेगा बेटा रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। समझ रहे हो बात को, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। या एक चीज ये हो सकती है कि ये अपना डाइमर बना ले, क्यों, अगर डाइमर बनाएगा तो एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग तो करेगा ना, जैसे एम एन एम एन अपना डाइमर बनाता है ऐसे, तो एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेगा। अब एक इलेक्ट्रॉन कम हो या एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो तो वो शेयरिंग में तो चला ही जाएगा आपका, ठीक। इसका मतलब वहाँ पर रूल फॉलो हो जाएगा। मींस कभी भी आपसे मेटल कार्बोनाइल का पूछें कि इसका बिहेवियर कैसा होगा, तो आप चेक कर लेना, अगर 17 इलेक्ट्रॉन है तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और 19 इलेक्ट्रॉन है तो रिड्यूसिंग एजेंट, और डाइमराइजेशन पर दोनों 18 इलेक्ट्रॉन तक पहुँच जाएँगे, ठीक है, समझ गए। तो ये बहुत ही अच्छी चीज थी, समझ रहे हो बात को, क्या पढ़ाया जा रहा है यहाँ पर, है ना। कई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म तो अलग अलग ही चले जा रहे हैं, वो कहते हैं भाई इंडिया के बेस्ट एजुकेटर, टॉप एजुकेटर यही है, तो हमें लगता है कि हम नौकरी छोड़ दें अपनी, है ना, हम पढ़ाना छोड़ दें, ठीक है। तो भाई साहब दुनिया में बड़ी खतरनाक खतरनाक चीजें चल रही हैं, बड़ी खतरनाक सी दुनिया हो चुकी है आजकल, मतलब मुझे तो समझ में नहीं आता, इसलिए मैं ज़्यादा बोलता भी नहीं हूँ। अपना काम है भाई पढ़ाने का, ठीक है, अपने को पढ़ाना आता है, अपन पढ़ा रहे हैं, बाकी पता नहीं क्या चल रहा है, ये स्ट्रेटजी वो स्ट्रेटजी, मतलब ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या चल रहा है, क्या करते लोग, करते क्या है भाई। जितनी देर में तुम स्ट्रेटजी दे रहे हो उतनी देर में भाई ढंग की चीज़ें पढ़ा लो, कम से कम बच्चों का भला हो जाए, है ना। <laughs> मतलब कुछ भी दिए जा रहे हैं, एंड में पता क्या निकलता है, 50 मिनट का अगर किसी का वीडियो देखोगे ना स्ट्रेटजी वाला, तुमको स्ट्रेटजी सिर्फ 5 मिनट की ही मिलेगी, 45 मिनट तो भाई अपने ही गुणगान कर रहे हैं लोग, अपने ही बोल रहे हैं हम ही बेस्ट है, हम ही बेस्ट। भाई कोई बेस्ट नहीं होता, बस काम करो। बच्चों के लिए अगर सोच रहे हो ना तो बच्चों को बोलना नहीं है हमें, ध्यान से सुन लो जरा मैं क्या कह रहा हूँ, है ना। जैसे मतलब आप समझ गए होंगे मैं किनको बोलना चाह रहा हूँ। मेरा ये मानना है कि अगर आप बच्चों के लिए कुछ करना चाहते हो तो भाई करके बताओ।
ऐसा नहीं कि बेटा ये कर लेना वो कर लेना, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ऐसे कर लोगे तो ऐसा होगा। भाई ये सब हवाबाजी है, ये सिर्फ और सिर्फ चंद व्यूज, कुछ लाइक और कुछ सब्सक्राइबर के लिए होता है, ठीक। अब इतना कहाँ गिर रहे हो यार, थोड़ा उठो भाई, दुनिया से थोड़ा उठो। और ये ध्यान रखो भाई, तुम्हारे होने या ना होने से इस ब्रह्मांड को एक परसेंट भी फर्क नहीं पड़ने वाला। जो लोग सोचते ना हम महान हैं, हम बड़े हो गए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला भाई। तुम्हारे इस धरती पर होने या ना होने से इस यूनिवर्स में पॉइंट जीरो जीरो वन का भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक। तो ये ध्यान रखो, ये बहुत ही मतलब सत्य बात है। तो भाई क्यों जबरदस्ती बच्चों का टाइम खराब करते रहते हो? पढ़ाओ, बच्चे पढ़ेंगे, जो भाई पढ़ेंगे उनका सिलेक्शन होगा, सीधा बिल्कुल डायरेक्ट रूल है भाई। बच्चों को पढ़ाओ, बच्चों को गुमराह मत करो। बच्चे क्या है तुम्हारी स्ट्रेटजी के चक्कर में जबरदस्ती में फिर फंस जाते हैं और फिर लास्ट में सिलेक्शन नहीं होता। बच्चों को ये पता नहीं चलता कि तुम्हारी वजह से उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, तुमने जबरदस्ती की कुछ ये स्ट्रेटजी वो स्ट्रेटजी, हर चीज का कुछ भी ना कुछ दे ही जा रहे हो। उतना देर तुम पढ़ा लेते ना तो काम हो जाता, ठीक है। मैं तो पढ़ा रहा हूँ भाई, ठीक है, समझना बात को। वैसे मैं बोलता नहीं हूँ लेकिन मुझे जरूरत पड़ गई क्योंकि मैं देख रहा हूँ आजकल यूट्यूब पे कुछ भी चल रहा है, है ना। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। स्टेबिलिटी ऑफ COORDINATIONCOMPOUNDS. अगर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की स्टेबिलिटी की बात करेंगे तो किस बात पे डिपेंड करती है स्टेबिलिटी, ध्यान से देखना। मेटल की रिएक्शन अगर मैं लीगेंड से करा दूँ, ठीक, मेटल की रिएक्शन अगर मैं लीगेंड से करा दूँ तो होगा क्या, कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो मेटल लीगेंड कॉम्प्लेक्स, ठीक, ये क्या बनेगा, एक लीगेंड आया। अगर मैं आपको एक लीगेंड और दे दूँ, एक लीगेंड मैंने आपको और दे दिया, तो मेटल लीगेंड क्या करेगा, एक लीगेंड और ले लेगा, एम एल टू बना लेगा। अगर मैं एक लीगेंड और दे दूँ तो बेटा क्या बन जाएगा, एम एल थ्री। अब कुछ लोग परेशान हो जाएँगे मुझसे देखना, M L three plus L क्या बन जाएगा, एम एल फोर। देखना जरा ध्यान से, इसने एक लीगेंड लिया, इसने दूसरा लिया, इसने तीसरा लिया, इसने चौथा लिया, पांचवा छठा आप दे सकते हो। मैं चार से आपको समझा देता हूँ, कोऑर्डिनेशन नंबर चार वाला, ठीक। अब ध्यान से देखना, इसके लिए मैं आपसे पूछूँ, बताओ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन क्या है इसके लिए, तो क्या बोलोगे बेटा, एम एल की कॉन्सेंट्रेशन इंटू एम की कॉन्सेंट्रेशन प्लस एल की कॉन्सेंट्रेशन, सॉरी प्लस क्यों लगा रहा हूँ भाई, मल्टीप्लाई एल की कॉन्सेंट्रेशन, ऐसा। प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, अरे बेटा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है ये, है ना। अगला देखो, इसका अगर मैं के टू लिखूँगा, क्या लिखूँगा, M L two concentration upon M L concentration into L concentration, ठीक। अगला K three M L three concentration divided by M L two into L. इस तरीके से लिखते जाओ आप। के फोर लिख सकते हो क्या? M L four concentration divided by M L three और इंटू एल। अब देखना जरा ध्यान से, K one, K two, K three, K four को इनको बोलते हैं, इनका नाम है स्टेप वाइज। क्या है ये? स्टेप वाइज स्टेबिलिटी कांस्टेंट। क्या नाम है? Step wise stability constant. अब मैं इसको स्टेबिलिटी कांस्टेंट क्यों बोल रहा हूं, मुझे एक बार बताओ। के वन अगर ज्यादा हुआ तो प्रोडक्ट फॉर्मेशन ज्यादा होगा, अगर ये ज्यादा फॉर्मेशन तो अब आगे चलोगे के टू ज्यादा तो इसका फॉर्मेशन ज्यादा, के थ्री ज्यादा इसका फॉर्मेशन ज्यादा, के फोर ज्यादा इसका फॉर्मेशन ज्यादा, मतलब रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाती रहेगी। इसका मतलब अगर मैं इन सबको ऐड कर दूं, ध्यान से सुनना, अगर मैं ये सारी रिएक्शन ऐड कर दूं तो m प्लस फोर एल दिखेगा। क्यों? सबको ऐड करोगे, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, इससे कट जाएगा, m बचेगा, चार एल आएंगे और एम एल फोर आएगा। मतलब m प्लस फोर एल क्या आएगा? एम एल फोर। और अगर मैं सबको ऐड करता हूं तो बेटा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बताना क्या हो जाता है? मल्टीप्लाई हो जाता है। तो K one into K two into K three into K four, सबका मल्टीप्लीकेशन कर दो। और इसको मैंने लिखा बीटा फोर। बीटा होता है बेटा overall stability constant, overall stability, overall stability constant. अगर मैं इसका उल्टा कर दूं तो डिसोसिएशन कांस्टेंट हो जाएगा। भाई एम एल फोर टूट रहा है ना, तो डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या लिखूंगा मैं? क्या? डिसोसिएशन कांस्टेंट, डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या आएगा? वन अपॉन बीटा फोर। ठीक है, फोर किस लिए लिखा सबस्क्रिप्ट? चार लिगेंड लगे थे। बीटा सिक्स किसके लिए लिखते? एम एल सिक्स के लिए लिखते हैं ना। तो डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या आ जाएगा? One upon beta four. Beta four क्या होता है? Overall stability constant. K one, K two, K three, K four क्या होता है? Step wise stability constant. समझ गए? बड़ी सिंपल सी चीज है। चलो आगे बढ़े, एक क्वेश्चन कर लो इस पर based. Calculate overall complex dissociation equilibrium constant. ठीक है, आपको क्या दिया इस कॉम्प्लेक्स के लिए? बीटा फोर दिया है। बताओ जरा डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या बेटा? डिसोसिएशन कांस्टेंट ये क्या होता है? वन अपॉन बीटा फोर। ठीक, मतलब one upon two point one into ten की power thirteen is the answer. Solve कर ही सकते हो इसको, समझ रहे हो कैसे लिखा? डिसोसिएशन का मतलब क्या करना है? तुम्हें इसे तोड़ना है। किसको? C U N S three चार टू पॉजिटिव, इसको बेटा तोड़ोगे तो C U two positive plus चार क्या बनेगा? अमोनिया बनेगा। इस तरीके से, समझ रहे हो बात को? तो ये डिसोसिएशन है, ये डिसोसिएशन है। अगर उल्टा चलते तो फॉर्मेशन होता बीटा फोर, तो उसका उल्टा करना है, रिएक्शन रिवर्स करते हो तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वन अपॉन हो जाता है, है ना।
आगे बढ़ते हैं, स्टेबिलिटी का और फैक्टर देखते हैं। क्या चीलेट कॉम्प्लेक्स अगर कभी आ रहा है तो वो नॉन चीलेट से ज्यादा होता है। चीलेट कब आएगा? डाइडेंटेट, ट्राइडेंटेट, टेट्राडेंटेट, पेंटाडेंटेट, हेक्साडेंटेट, मतलब डेंटिसिटी बढ़ाओगे चीलेशन बढ़ता जाएगा। मोनोडेंटेट चीलेट नहीं बनाता, डाइडेंटेट और उसके ऊपर वाले चीलेट बनाते हैं, ठीक है। तो आप देखो जरा यहां पर क्या क्या है। ये मोनोडेंटेड है, ठीक है, मोनो या यूनिडेंटेड, ये मोनोडेंटेड है, ये मोनोडेंटेड है, और ये क्या है तुम्हारा डाइडेंटेड है। अगर ये डाइडेंटेड है तो ये चीलेट बनाएगा और चीलेट बनाने वाले स्टेबल होते हैं। मैं इसका बना के बताता हूं कैसे। एफ ई एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, इस तरीके से दिखाते हैं। ऑक्स, ठीक है, ऑक्स और ऑक्स, इस तरीके से आप दिखाते हो इसको। कितना नेगेटिव है? थ्री नेगेटिव है। तो देखो जरा ये रिंग बन रही है ना आपकी इस तरीके से, तो इन्हीं रिंग को क्या बोलते हो? चीलेट। ये जो रिंग होती है इनका नाम क्या है? चीलेट। तो जब कभी भी चीलेट बनता है तो स्टेबिलिटी आती है। लेकिन अब अगर कभी मान लो ऐसा हुआ एक ही मेटल दिया है और लिगेंड भी सेम लगा है, तो चार्ज से चेक करो, जितना ज्यादा ऑक्सीडेशन नंबर उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी, ठीक है। अगर आपको एक ही लिगेंड दिया है, ये देखो जरा, हमें क्या करना है, ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है किसका, उस मेटल का, ठीक, वो निकाल लो, ऑक्सीडेशन नंबर ज्यादा स्टेबिलिटी ज्यादा। कब? जब गिवन मेटल और लिगेंड हो। जैसे F E H two O six three positive, F E H two O six two positive, three positive वाला ज्यादा होगा, ठीक है, सेम मेटल और सेम लिगेंड के लिए। अगला देखो जरा, एक इरविंग विलियम ऑर्डर होता है, इसको आप डायरेक्ट ध्यान रखना, याद रखना भी आसान है। ऐसे मेटल जिन पर प्लस टू चार्ज होता है, जैसे M N plus two ligand वगैरह सेम होगा, है ना, M N plus two F E C O N I, इसको डायरेक्ट एक्सपेरिमेंटल ऑर्डर ध्यान रखना पड़ेगा। एम एन से सी यू तक बढ़ता है और उधर से कम हो जाता है, मतलब ऐसा लिखोगे इसको एन आई, फिर इसको पलट के जेड एन और फिर सी यू, इस तरीके से, ठीक। तो ऐसा मैंने लिख दिया है ना। चलें आगे, तो ये ध्यान रखना, जैसे मान लो M N H two O six two positive, F E H two O six two positive, तो ये ज्यादा स्टेबल है इस तरीके से, है ना। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और एप्लीकेशन लिख रहे हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के, ठीक। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां कवर कर लेते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में अपन आइसोमेरिज्म आइसोमेरिज्म पढ़ लेंगे, बस सिर्फ एक ही टॉपिक बचा है अपना। चलो पढ़ो जरा क्या कह रहे हैं, थोड़े से थ्योरेटिकल पॉइंट है, पढ़ लो। क्या क्लोरोफिल हो गया, हीमोग्लोबिन हो गया और विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन याद है आपको, है ना, are coordination compound of Mg, Fe और सीओ रेस्पेक्टिवली। ध्यान रखना क्लोरोफिल में एमजी, हीमोग्लोबिन में एफई, बी ट्वेल्व में कोबाल्ट, ठीक। एंटी कैंसर एजेंट जो होता है वो कौन सा होता है? सिस्प्लेटिन। कैसा दिखता है स्ट्रक्चर बना रहा हूं। सिस्प्लेटिन होता है ऐसा, PT, NH3, NH3, Cl और सीएल, ये होता है तुम्हारा सिस्प्लेटिन, ठीक है।
ये है सिस्प्लेटिन, ठीक है, इसको सिस्प्लेटिन बोलते हैं। अमोनिया इधर सीएल इधर, तो ट्रांसप्लेटिन नाम हो जाएगा। सिस्प्लेटिन एंटी कैंसर एजेंट होता है, ठीक है। अगला देखो, विल्किंसन कैटलिस्ट। विल्किंसन कैटलिस्ट जो होता है is used for hydrogenation of किसका, अल्कीन का, ये होता है विल्किंसन कैटलिस्ट। इसका आईयूपीएसी नेम बता दो जरा क्या होता है, देखो जरा क्या लिखोगे। मैं लिखूँगा क्लोराइडो, सीएल लगा ना क्लोराइडो, और ये लिखूँगा ट्रिस, ट्रिस ट्राईफिनाइल, क्योंकि इसके नाम में ट्राई आ रहा है ना तो ट्रिस लिखना पड़ेगा, triphenyl phosphine, tris triphenyl phosphine rhodium, rhodium first, ऐसा, ठीक। तो आप देखना जरा, इसको अंडरलाइन करो, फर्स्ट कैसे आया, x plus three into zero plus one into minus one is equal to zero, तो एक्स क्या आ जाएगा, प्लस वन, ठीक। तो रोडियम फर्स्ट, इस तरीके से आईयूपीएसी नेम लिखना है इसका। अल्कीन के हाइड्रोजनेशन में यूज करते हैं इसको, ठीक है। हो गई कहानी। चलो फिर हम जाते जाते आपको अपने दिल की बात कहना चाहते हैं आपसे, और हमारे दिल की बात क्या है, thank you सभी लोगों को यहां तक आए और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड आपने पढ़ा। एक टॉपिक बचा है बस आइसोमेरिज्म वाला, ठीक है, तो वो अपन नेक्स्ट टर्न पे पढ़ेंगे। बाकी अपन ने मेटल कार्बोनाइल कर लिया, सीएफटी कर लिया, वीबीटी कर लिया, आईयूपीएसी कर लिया, और भाई साहब वर्नर्स थ्योरी, थ्योरी सब कर लिया। आइसोमेरिज्म बस एक रह गया है, तो नेक्स्ट टर्न पे हम आइसोमेरिज्म कवर करने वाले हैं। बढ़िया तरीके से पढ़ते रहो, अच्छे से नोट्स बनाते रहो, डेविएशन से दूर रखो। जो तुम्हें यूट्यूब पे देख रहा है ना वो है नहीं। <laughs> अब आप बोलोगे सर आज तो फॉर्म में हो। फॉर्म में बेटा इसलिए हैं आज क्योंकि हम क्या है पिछले कई दिनों से देख रहे थे, मतलब लोग जमाने भर, मतलब मुझे समझ में नहीं आता क्या कर रहे हैं यार लोग। यार पढ़ा लो बच्चों को, पढ़ा लो, पढ़ा लो, पढ़ा लो, मैं तो यही बोलता रहूंगा, पढ़ा लो। जितना आप कंटेंट डिलीवर कर सकते हो बच्चों को दो, तभी तो बच्चे का सिलेक्शन होगा। आपकी स्ट्रेटजी से बच्चे का सिलेक्शन नहीं होने वाला। आप बोलो सर स्ट्रेटजी मिल जाती है तो हमें पता चल जाता है, कोई फॉलो नहीं करता किसी की स्ट्रेटजी, समझ रहे हो बात को? कोई किसी की स्ट्रेटजी फॉलो नहीं करता, एक बार वीडियो सुन के निकल लेते हैं बस। स्ट्रेटजी बच्चे खुद ही बनाते हैं, आप समय बर्बाद मत करो बच्चों का, ठीक। बच्चे खुद से पढ़ लेते हैं, बच्चों को पता है, इतने छोटे बच्चे थोड़ी हैं कि चार साल पाँच साल के हैं, बच्चे बड़े हैं, उनको पता है क्या करना है। तो आप लोग ज़बरदस्ती का लोगों का टाइम खराब ना करें, पढ़ा दें। मैं तो उन लोगों से, उन लोगों को डायरेक्ट मैसेज भेज रहा हूँ कि भाई पढ़ाया करो, ज़बरदस्ती में टाइम खराब मत करो थोड़े व्यूअर सब्सक्राइबर लाइक के लिए, ठीक है, समझ रहे हो बात को? हाँ, और बच्चों से मेरा यही कहना है, पढ़ते रहो, देखो जितना आप अच्छे से पढ़ोगे, आपको पता है कब उठते हो, कब सोते हो, कब क्या करते हो, तो बस उसमें से एक पढ़ाई के लिए थोड़ा सा टाइम निकाल लिया करो, है ना, छोटा मोटा मतलब टाइम निकाल लिया करो पढ़ाई के लिए, क्योंकि आपके लिए यही इंपॉर्टेंट है। देखो बच्चों, आपकी जिंदगी में अभी कुछ भी नहीं है, अभी क्या है आपके हाथ में? कुछ भी नहीं। घर वालों ने सिर्फ एक पढ़ाई का काम दिया है, तो उसको अच्छे से कर लो, खत्म काम। अब उसमें क्या तुम्हें चाहिए जमाने भर की चीजें, है ना। तो जो आ रहा है वीडियो उसको अच्छे से नोट्स बनाओ, प्रॉपर तरीके से रिवाइज करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, खत्म करो। इतना क्यों टेंशन लेना जबरदस्ती का? कोई ऐसा मतलब जबरदस्ती का हुआ बना रखा है आईआईटी नीट ये और वो, नहीं भी होगा तो क्या हो जाएगा, हम सामने एग्जाम्पल खड़े हैं तुम्हारे, हमारा नहीं हुआ आईआईटी में सिलेक्शन लेकिन पढ़ा रहे हैं हम, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं कि होगा या नहीं होगा, वो सब छोड़ो, अपनी तरफ से जो एफर्ट तुम्हें लगाने हैं वो हंड्रेड परसेंट दो। आपको अपनी नज़रों में गिल्ट महसूस नहीं होना चाहिए कि यार हमने मेहनत नहीं करी, हमने मेहनत करी, हुआ हुआ, नहीं हुआ नहीं हुआ, खत्म कहानी, बस इसके अलावा और कुछ नहीं बचा जीवन में, ठीक है। बढ़िया तरीके से पढ़ो, हम हमेशा साथ हैं आपके, ठीक। चलो मिलते हैं फिर, तब तक के लिए ओके बाय।